हेलो, पिछली वीडियो में हमने if statement, if else statement, if else if statement इसके बारे में जाना। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी हुई है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके इन वीडियो को देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे switch statement की डेफिनेशन जानेंगे। तो ये switch statement की डेफिनेशन है। switch case statement का उपयोग नेस्टेड इफ एल्स के कोड ऑफ ब्लॉक से बचने के लिए किया जाता है। switch statement को एग्जीक्यूट करने के लिए कोड्स में से किसी एक को एग्जीक्यूट करने के लिए उपयोग किया जाता है। switch case statement case पर निर्भर करते हैं। यदि केस मैच हो जाता है तो उस केस का कोड एग्जीक्यूट हो जाता है और यदि कोई केस मैच नहीं करता है तो डिफ़ॉल्ट कोड एग्जीक्यूट होता है। इसे switch case statement कहा जाता है। इसके बाद हम switch statement का सिंटैक्स जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे switch, इसके बाद यहाँ पे राउंड ब्रेसेस में लिखेंगे एन, इसके बाद करली ब्रेसेस ओपन, इसके बाद लिखेंगे यहाँ पे केस लेवल वन। यहाँ पे बहुत से केस हम लिखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लिखेंगे केस लेवल वन, इसके बाद यहाँ पे कोड टू बी एग्जीक्यूटेड, यहाँ पे कोड को एग्जीक्यूट करवाएंगे। इसके बाद लिखेंगे ब्रेक, यहाँ पे ब्रेक लिखेंगे। ये यहाँ पे केस वन हो गया। इसके बाद आगे करेंगे case level two, case level two लिखने के बाद फिर लिखेंगे कोड टू बी एग्जीक्यूटेड, इसके बाद फिर यहाँ पे लिखेंगे ब्रेक, इसके बाद फिर यहाँ पे लिखेंगे केस लेवल थ्री, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे कोड टू बी एग्जीक्यूटेड, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे ब्रेक। इसके बाद यहाँ पे और भी हम यहाँ पे केस लिख सकते हैं, जितने मर्जी चाहे यहाँ पे केस लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम लास्ट में बनाएंगे, अगर ये केस सभी फॉल्स हो जाते हैं तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट यहाँ पे लिखेंगे, तो यहाँ पे कोड टू बी एग्जीक्यूटेड, तो ये सभी ये फॉल्स होते हैं तो ये डिफ़ॉल्ट वाला कोड यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा। इसके बाद यहाँ पे हम करली ब्रेसेस को क्लोज करेंगे। तो ये switch statement का सिंटैक्स है। तो इसको हम यहाँ पे प्रोग्राम के जरिए समझेंगे। तो ये switch statement का प्रोग्राम है। Write a program in PHP to demonstrate the use of switch statement. तो ये नोटपैड में हमने switch statement का यहाँ पे प्रोग्राम लिखा हुआ है। सबसे ऊपर लिखा हुआ है डॉक टाइप HTML, इसके बाद HTML, उसके बाद बॉडी स्टार्ट किया हुआ है, इसके बाद हेडिंग, इसके बाद PHP को स्टार्ट किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे variable day is equal to three यहाँ पे लिखा हुआ है, इसके बाद सेमीकोलन, इसके बाद यहाँ पे switch statement स्टार्ट की हुई है, यहाँ पे राउंड ब्रेसेस में वेरिएबल डे लिखा हुआ है, इसके बाद करली ब्रेसेस ओपन किया हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है केस वन।
तो केस वन पे हमने यहाँ पे लिखा हुआ है इको मंडे, इसके बाद यहाँ पे ब्रेक दी हुई है। अगर ये केस वन यहाँ पे सही हो जाता है तो आगे जितने भी केस है इसको ये चेक नहीं करेगा। अगर ये फॉल्स हो जाता है केस वन तो यहाँ पे केस टू इसको ये चेक करेगा। तो इको, ये देखो केस टू इको यहाँ पे ट्यूसडे लिखा हुआ है, इसके बाद ब्रेक। अगर ये सही हो जाता है तब तो ये आगे इसको चेक नहीं करेगा। अगर ये ऊपर वाले दोनों फॉल्स हो जाते हैं तो ये केस थर्ड इसको चेक करेगा। इसके बाद इको यहाँ पे वेडनेसडे ये लिखा हुआ है, इसके बाद फिर यहाँ पे ब्रेक ये लिखा हुआ है। तो इसी तरह ये नीचे केस लिखे हुए हैं। केस फोर में यहाँ पे थर्सडे लिखा हुआ है, इसके बाद यहाँ पे केस फाइव में फ्राइडे लिखा हुआ है, इसके बाद केस सिक्स में सैटरडे लिखा हुआ है और यहाँ पे केस सेवन पे यहाँ पे संडे लिखा हुआ है। अगर कोई और यहाँ पे वैल्यू भरता है तो यहाँ पे हम इसको डिफ़ॉल्ट करेंगे। ये देखो डिफ़ॉल्ट इको नो डे, इसका मतलब यहाँ पे अगर वन से लेके सेवन तक कोई वैल्यू भरता है तब तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट प्रिंट करेगा। अगर कोई सेवन से ज़्यादा वैल्यू यहाँ पे भरेगा तो इस केस में ये जो डिफ़ॉल्ट है, ये जो स्टेटमेंट है नो डे, ये यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगी। इसके बाद हम इस प्रोग्राम को सेव करेंगे, फाइल पे जाएंगे, सेव एज पे जाएंगे, इसके बाद सी ड्राइव ये आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे बाम सिक्सटी फोर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे ये फोल्डर आ जाएगा डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये डब्ल्यू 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 फोल्डर ओपन हो गया है। इसके अंदर भी यहाँ पे फोल्डर है, किस फोल्डर पे इसको फाइल को सेव करके रखना है तो हम यहाँ पे प्रोजेक्ट फोल्डर बना हुआ है, यहाँ पे फाइल को सेव करके रखेंगे। तो ये प्रोजेक्ट फोल्डर इसको ओपन करेंगे, ये ओपन किया और फिर यहाँ पे फाइल नेम देंगे। तो यहाँ पे कुछ भी फाइल नेम हमने यहाँ पे लिख दी, जैसे ई आर फाइल नेम दिया, इसके बाद PHP की एक्सटेंशन डॉट PHP ये लगाया। इसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे तो ये फाइल सेव हो जाएगी ई आर नेम से। ये देखो ई आर नेम यहाँ पे आ गया है। इसके बाद फिर इसको मिनिमाइज़ करेंगे। मिनिमाइज़ करने के बाद बाम सर्वर, इसके बाद ये नीचे यहाँ पे बाम सर्वर आ गया है ये ग्रीन में, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद लोकल होस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे तो लोकल होस्ट विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे ऊपर लिखेंगे लोकल होस्ट, इसके बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद फोल्डर का नेम लिखेंगे प्रोजेक्ट। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे वेडनेसडे यहाँ पे आ गया। तो ये देखो वेरिएबल डे यहाँ पे भरा हुआ है थ्री, तो थर्ड केस में क्या है, ये देखो केस थर्ड यहाँ पे आया हुआ है वेडनेसडे, तो वेडनेसडे यहाँ पे आ गया ये। अगर हम यहाँ पे ये वैल्यू चेंज करेंगे, जैसे यहाँ पे थ्री की जगह हम करते हैं वन, तो वन करने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, ये सेव पे क्लिक किया, इसके बाद रिफ़्रेश करेंगे तो ये देखो यहाँ पे आ गया मंडे। तो केस वन में ये क्या है, मंडे। ये देखो यहाँ पे हमने वन भरा तो केस वन यहाँ पे मंडे है। सपोज करो यहाँ पे हम वैल्यू चेंज करेंगे, यहाँ पे लिखा सेवन, ये सेवन लिखा। सेवन लिखने के बाद यहाँ पे जब हम इसको सेव करेंगे, ये सेव पे क्लिक किया, सेव पे क्लिक करने के बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो सेवन केस पे क्या है, ये देखो यहाँ पे ये केस सेवन है, यहाँ पे लिखा हुआ है संडे, तो यहाँ पे संडे आ जाएगा। ये देखो इसको रिफ़्रेश करके देखते हैं, यहाँ पे रिफ़्रेश किया तो ये देखो यहाँ पे संडे आ गया। वन टू सेवन जो भी वैल्यू हम भरेंगे वो स्टेटमेंट यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगी। अगर यहाँ पे ये देखो सेवन तक यहाँ पे हमने वैल्यू भरी हुई है, अगर सेवन से ज़्यादा वैल्यू भरेंगे तो डिफ़ॉल्ट में यहाँ पे दिया गया है नो डे, तो हमें ये शो करवाएगा। ये देखो यहाँ पे सपोज करो हम यहाँ पे ये सेवन की जगह हम यहाँ पे भरते हैं नाइन, ये नाइन भरा, नाइन भरने के बाद इसको सेव करेंगे। ये देखो सेव पे क्लिक किया, सेव पे क्लिक करने के बाद जब हम यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे तो ये देखो नो डे, तो सेवन के बाद यहाँ पे कोई भी केस आगे नहीं है। तो यहाँ पे लास्ट में डिफ़ॉल्ट किया हुआ है, तो डिफ़ॉल्ट में इको यहाँ पे ये देखो स्टेटमेंट लिखी हुई है नो डे, तो हमें सेवन के बाद जो भी हम यहाँ पे वैल्यू भरेंगे उसमें हमें ये शो करवाएगा नो डे। तो इस तरह से PHP में switch statement काम करती है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।